आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी शिवानंद जी महाराज, अध्याय इकतीस, पृष्ठ संख्या 114 बेलूड़ मठ, शनिवार 16 मार्च उन्नीस सौ उनतीस। तीन दिन हुए श्री ठाकुर की तिथि पूजा बड़े समारोह के साथ संपन्न हो गई है। इस उपलक्ष्य में मठ में सत्रह ब्रह्मचारी संन्यास धर्म में दीक्षित हुए हैं और इक्कीस युवकों ने ब्रह्मचर्य व्रत ग्रहण किया है। वहाँ होम आदि के समय महापुरुष महाराज भी उपस्थित थे। तभी से सुबह ठंड लगने से उन्हें जुकाम हो गया है। आज स्वास्थ्य कुछ अच्छा है। प्रातःकाल मन खूब प्रफुल्ल है। यद्यपि शरीर ठीक नहीं है। अनेक प्रकार की बातें हो रही हैं। अकस्मात एक नवदीक्षित संन्यासी को लक्ष्य कर हँसते हुए महापुरुष जी ने पूछा, तुम्हारा क्या नाम रखा गया है? एक दूसरे संन्यासी ने उस नवदीक्षित संन्यासी का नाम बतलाया। तब महापुरुष जी ने खूब खूब गंभीर हो बोले, बच्चा, इसके बाद जो होना है वह भगवान की कृपा बिना नहीं हो सकता। संन्यास लेना तो सरल है, किंतु पराभक्ति, परम ज्ञान, यह सब उनकी विशेष कृपा के बिना नहीं होता। हाँ, यदि कोई व्याकुल होकर चाहता है तो वे दे भी देते हैं। पूर्ण ज्ञान और भक्ति यदि ना हुई तो खाली गेरुआ वस्त्र पहनने से क्या लाभ? पश्चिम Bharat में तो देखा है ना, वाराणसी, हरिद्वार आदि स्थानों में। वहाँ अनेक मठ हैं और वहाँ के लोग कुछ सीधा एक नया वस्त्र या एक आध रुपया लेकर किसी महंत के पास जाते हैं और कहते हैं, बाबा, वीजा होम कर दो। विरजा होम भी वे ठीक ठीक उच्चारण नहीं कर पाते, कहते हैं वीजा होम। और महंत भी वीजा होम कर देता है, बस। वह संन्यासी चेला हो गया। उसके बाद भीख मांग कर खाता है और पड़ा रहता है, और कभी कभी व्यवसाय या तिजारती काम भी कर लेता है। इस प्रकार के लाखों संन्यासी हैं। किंतु बच्चा वास्तविक मुमुक्षु कितने हैं? संन्यासी बनूँगा, विरजा होम करूँगा, मंत्र पढ़ूँगा, इन सब के लिए लोगों को कितनी व्याकुलता होती है। उतनी यदि भगवत प्राप्ति के लिए हो तो वह व्यक्ति धन्य है, महाभाग्यवान है। यह सब छोड़ छाड़ कर जो भगवान को चाहता है, वह महाधन्य है। किंतु ऐसों की संख्या बहुत कम है। जिसकी यह अवस्था हो गई है, वह बाह्य वेश की ओर ध्यान नहीं देते। कपड़े सादे हों अथवा गेरुआ। बच्चा, तुम सब असली वस्तु की ओर नज़र डालो।
नवदीक्षित संन्यासी से बड़े कातर भाव से महापुरुष जी ने आशीर्वाद और कृपा की याचना की और इस पर उन्होंने कहा, बच्चा, हम लोग तो खूब प्रार्थना करते हैं, तुम लोगों को भक्ति विश्वास हो, परम ज्ञान मिले, मुक्त हो जाओ, तुम लोग सब जीवन मुक्त हो जाओ। जय प्रभु करुणामय, दीन शरण ठाकुर। पिछले दिन नवदीक्षित सन्यासियों में से कोई कोई मधुकरी करने मधुकरी करने गए थे। उसी प्रसंग में महापुरुष जी बोले, इस और मधुकरी की चाल नहीं है। फिर कुछ देर चुप रहकर खूब आवेग के साथ कहने लगे, तुम्हारे चरणों में ये सब मुमुक्षुगण एकत्र हुए हैं। ठाकुर, इन सबको भक्ति विश्वास दो, इन्हें पूर्ण ज्ञान दो। ओम श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु।